हेलो दोस्तों, नमस्कार। MARUTI NANDAN ACADMY में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे हमारे प्रश्न क्रमांक 21 से लेकर 40 तक। प्रश्न है, माइक्रो डैश माइक्रो नियंत्रक में हार्ड कोडित होता है। तो हम याद रखेंगे बूट स्टेप लोडर, याद रखना आप सभी, बूट स्टेप लोडर माइक्रो नियंत्रक में हार्डवेयर कोडित होता है। अगला प्रश्न है, डैश अस्थायी आधार पर प्रोग्राम या डेटा को स्टोर करने के लिए प्रयुक्त भौतिक उपकरण, यानी जो फिजिकल उपकरण रहते हैं, डिवाइसेस को संदर्भित करता है। तो रैम जो है वो अस्थायी जो है आधार पर प्रोग्राम या डेटा, जो कि रैम अस्थायी रूप से डेटा को संग्रहित करता है। अगला प्रश्न है, किस प्रकार के पॉइंटिंग डिवाइस में नेफ्रेड लाइट के अदृश्य बीमा को आड़ा तिरछा किया है जो प्लास्टिक के आउटर लेयर में स्थापित सुरक्षित है? तो हम याद रखेंगे टच स्क्रीन। अगला प्रश्न, किसी फाइल को प्रिंट करने का शॉर्टकट कुंजी क्या संयोजन है? तो एम एस वर्ड में अगर हम देखें तो कंट्रोल बटन के साथ कंट्रोल पी का प्रयोग करना है, तो इसका मतलब होता है प्रिंट। कंट्रोल सी का मतलब होता है कॉपी, कंट्रोल we का मतलब होता है पेस्ट और कंट्रोल एन का मतलब होता है न्यू पेज। एक प्रिंटर डॉक्यूमेंट की डैश बनाता है। अगर जब तक कॉपी जो है हमारा एक पेज जो है कंप्यूटर के अंदर है तो वह सॉफ्ट कॉपी है, और प्रिंटर के माध्यम से जब इसको बाहर निकाल लिया जाता है तो यह हार्ड कॉपी कहलाता है। एम एस वर्ड में निम्नलिखित में से किस चेंज केस विकल्प का उपयोग किसी चयनित पार्ट में अक्षरों को केसिंग उलटने के लिए किया जाता है? इस प्रश्न को अच्छे से समझेंगे। चेंज केस यानी अक्षर का जो प्रकार है वो किस प्रकार आपको रखना है। अक्षरों का केसिंग उलटने के लिए, केसिंग यानी उनकी दिशा जो है परिवर्तन करने के लिए। देखिए समझ लें, लोअर केस का मतलब होता है अक्षर छोटा लिखा हुआ है यानी स्मॉल ए। अपर केस का मतलब होता है अक्षर बड़ा लिखा हुआ है यानी कैपिटल ए। सेंटेंस केस में यहाँ पर जो पैराग्राफ है उसको सेट कर लिया जाता है। और टोगल का मतलब समझेंगे। टोगल में जैसे मान लीजिए आपका नाम दीपक है तो आगे का जो डी है वो छोटा अक्षर होगा, स्मॉल लेटर, और बाकी के पीछे के जितने भी अक्षर हैं वो बड़े होंगे, कैपिटल। तो इसको टोगल केस कहा जाता है।
अगला प्रश्न है, निम्न चित्र यह दिखाता है कि डैश लीगल का मतलब होता है यहाँ पर पेज का साइज। अभी ये जो है एम एस वर्ड के पेज साइज को दर्शा रहा है और लीगल में आपको पेज का साइज बता रहा है। उपयोगीकर्ता डॉक्यूमेंट के पेज आकार को बदल रहा है। उपयोगीकर्ता डॉक्यूमेंट के पेज आकार को बदल रहा है। एम एस वर्ड 2016 में होम टैब के डैश कमांड समूह के अंतर्गत उपलब्ध कमांड उपयोग करके फर्स्ट लाइन इंडेंट को बदला जा सकता है। तो यहाँ पर फर्स्ट लाइन इंडेंट में पैराग्राफ को बदला जा सकता है। फ़ॉन्ट का मतलब जैसे हमारे जो कंप्यूटर के अंदर कौन-कौन से फ़ॉन्ट यानी कौन-कौन सी भाषा के जो है फ़ॉन्ट डले हुए हैं। क्लिपबोर्ड, क्लिपबोर्ड वो बोर्ड होता है जहाँ पर हम किसी डेटा को जब कट या कॉपी करते हैं तो थोड़े समय के लिए क्लिपबोर्ड पर वह रहता है और पेस्ट करने के बाद यहाँ से डाटा हट जाता है। स्टाइल यहाँ पर डिज़ाइन की बात की गई है। अगला प्रश्न, नीचे दिए गए विकल्पों में निम्नलिखित कथन में से कौन सा असत्य है? असत्य कथन, हम वह पृष्ठ विराम यानी पेज ब्रेक हटा सकते हैं जो वर्ड द्वारा प्रत्येक पृष्ठ के अंत में स्वतः जोड़ा जाता है। यह गलत है। एम एस वर्ड 2016 में डैश सेक्शन ब्रेक आपको अगले संख्या सम संख्या वाले पेज पर नया सॉल्यूशन नया सेक्शन शुरू करने देता है। कौन सा? इवन टेक्स्ट। दोस्तों ये तो अगर सम पेज की बात कर रहा है, सम संख्या वाले पेजों की अगर बात कर रहा है तो आपको समझ में आता होगा इंग्लिश वर्ड है इवन और ऑड। इवन मतलब सम, ऑड मतलब विषम। लेज़र जेट प्रिंटर की गति को डैश में मापा जाता है। तो लेज़र जेट प्रिंटर की जो गति होती है वो पीपीएम में मापी जाती है। वेबकैम एक डैश है। वेबकैम एक डिजिटल वीडियो उपकरण है। वेबकैम होता क्या है दोस्तों, तो आपने कंप्यूटर के ऊपर जब हम वीडियो कॉलिंग वगैरह करते हैं तो वेबकैम के वेब कैमरे के माध्यम से हम वीडियो कॉल करते हैं। इसे डिजिटल वीडियो उपकरण कहा जाता है। किसी रेडियो रिसीवर में एटोन एंटेना में जो सिग्नल वोल्टेज प्रेरित होता है डैश ऑर्डर का होता है।
तो वो जो सिग्नल जाता है वो माइक्रो वोल्टस में जाता है। कितने वोल्टस में? माइक्रो वोल्टस में। एम एस वर्ड में स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक शुरू करने के लिए फ़ंक्शन कुंजी कौन सी है? स्पेलिंग और ग्रामर चेक, जब हम किसी पैराग्राफ को पूरी तरीके से लिख देते हैं और उसमें अगर हमें किसी लाइन या पैराग्राफ में स्पेलिंग चेक करनी है तो हम एफ़ सेवन बटन का प्रयोग करते हैं।